नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। 8 मार्च 2023 के डेली न्यूज़पेपर एनालिसिस और एडिटोरियल एनालिसिस में आपका स्वागत है। First of all a very very happy Holi to all of you. Colours का फेस्टिवल है, अच्छे से मनाइए, सेफली मनाइए और उसके बाद अपनी पढ़ाई में लग जाइए। चलिए मेजर हेडलाइंस, चार इंपॉर्टेंट हेडलाइंस है। चाइना के फॉरेन मिनिस्टर का यह बोलना है कि यूएस उसको चारों तरफ से घेरने की कोशिश कर रहा है और अगर यूएस अपनी ये कोशिश जारी रखेगा तो लड़ाई होगी ही होगी। किस कंटेक्स्ट में ये बोला गया है इसको मैं भी आपको बताऊंगा। जी ट्वेंटी की मीटिंग के लिए इंडिया आए हुए हैं। उसके बाद अगर आप देखो तो आधार को वोटर आईडी कार्ड से लिंक करने का जो प्रोसेस चल रहा है उसमें ओवरऑल एक ऑब्जेक्टिव तो ये है कि इसको डी डुप्लीकेट करना है। मतलब कुछ ऐसे वोटर्स हैं जो कि देश की अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में रजिस्टर्ड है, तो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक वोटर रजिस्टर हो सकता है, ये आपको पता है, तो डी डुप्लीकेशन करना जरूरी है। बट इलेक्शन कमीशन का बोलना है कि डी डुप्लीकेशन तो उन्होंने अभी शुरू ही नहीं किया, तो एक्चुअली में डी डुप्लीकेशन हो रहा है या फिर पॉलिटिकल एक्टर्स इस प्रकार के डाटा का इस्तेमाल कर रहे हैं अपने निफारिस ऑब्जेक्टिव के लिए, इसको देखेंगे। फिर इंडिया 20,000 मैट्रिक टन वीट भेज रहा है अफगानिस्तान वाया चाबहार। पाकिस्तान के साथ जो लैंड एग्रीमेंट वाला टाइम था वो खत्म हो चुका है। ऊपर से पाकिस्तान में फ्लड आए हैं, कहीं पाकिस्तान के थ्रू भेज दिया तो वहीं पे लोग इतने भूखे मर रहे हैं कि एक और कंटेनर पर अटैक करके वीट निकाल लें। तो इंडिया ने सोचा कि चलो भाई चाबहार पोर्ट के थ्रू भेज देते हैं, इसके बारे में बात करेंगे। और रानिल विक्रमसिंघे श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर ने बनाया कि ठीक है भाई, चाइना की तरफ से, चाइना के एक्सिम बैंक की तरफ से इनके पास एश्योरेंसेज आ चुके हैं, अब आईएमएफ का 2.9 बिलियन डॉलर का जो पैकेज है, एश्योरेंस पैकेज, वो श्रीलंका के पास आ जाएगा। तो ये न्यूज़ क्या है इसको देखेंगे। उसके साथ साथ एडिटोरियल में नॉन अलाइनमेंट को लेकर एक आर्टिकल, इसको देखेंगे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में चैट बॉट क्या गलतियां कर रहा है उसके बारे में बात करेंगे। तृणमूल कांग्रेस सागरदिघी की जो कॉन्स्टिट्यूएंसी की बाईपोल इलेक्शन है इसको हार चुकी है, कांग्रेस कैंडिडेट यहाँ पे जीता है, कांग्रेस और लेफ्ट फ्रंट का कैंडिडेट, इसके बारे में बात करेंगे। Home and away challenging dogma. तो पांच आर्टिकल्स मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। एक article women led digital solution वाला ये मैं यहाँ पे स्किप कर रहा हूँ। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपसे जुड़ने की कोशिश करता हूँ, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे लेक्चर की PDF और नोटिफिकेशन दोनों आपको मिल जाएगी। ज़्यादा से ज़्यादा लोग साथ लेक्चर्स को शेयर करें ओवरऑल इस लेक्चर के एंगेजमेंट को यूट्यूब के एल्गोरिथम में बढ़ाने के लिए। वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, bite off more than one can chew. इसका क्या मतलब है? Take on a commitment one can not fulfil. मतलब आप जितना च्यू नहीं कर सकते, जितना चबा नहीं सकते, उससे ज्यादा अपने मुंह में भरे चले जा रहे हो, समझ गए? मतलब overall bite off more than one can chew अगर किसी ने किया तो उसका मतलब ये है कि उसकी काम करने की कैपेसिटी कम है, बट वो कमिटमेंट ज्यादा का ले रहा है। जैसे एज एन इंडस्ट्री आप ओवरऑल एक दिन में हंड्रेड शर्ट्स पैदा कर सकते हो टेक्सटाइल फैक्ट्री में अपनी, तो महीने का आपकी कैपेसिटी है तीन हजार शर्ट्स की, लेकिन आपने ऑर्डर ले लिया पांच हजार का, जो कि पैदा करने की कैपेसिटी आपके पास नहीं। तो क्या हो गया? Bite off more than one can chew.
चलिए पहली news, US is trying to encircle China, foreign minister, GS paper two international relation. यहाँ पे दिख रहे हैं आपको किन गांग साहब, ठीक है, चाइना फॉरेन मिनिस्टर क्या बोल रहे हैं? If the US does not hit the brake but continues to speed down the wrong path, the amount, no amount of guardrails can prevent derailing and there will be surely be conflict and confrontation. ये बेसिकली यूएस की इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी को क्रिटिसाइज कर रहे हैं। यूएस की इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी के तहत ये कह रहे हैं कि यूएस गैंग अप कर रहा है, एक्सक्लूसिव ब्लॉक्स बना रहा है, कन्फ्रंटेशन को स्टर अप कर रहा है, रीजनल इंटीग्रेशन को अंडरमाइन कर रहा है, ठीक है ना। चाइना को चारों तरफ से घेरने की कोशिश कर रहा है यूएसए, और ओवरऑल ये जो रियल पर्पस है इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी का यूएस की, वो चाइना को घेरना है और इससे कन्फ्रंटेशन ही बढ़ेगा। एक्चुअली में ओवरऑल अगर आप देखो तो नाटो का एक एशिया पैसिफिक वर्जन बनाना चाहता है यूएस, इसलिए यूएस क्वाड जैसे ग्रुप बना रहा है, ऑकस जैसे ग्रुप बना रहा है। क्वाड में है यूएस, ऑस्ट्रेलिया, जापान और इंडिया, ऑकस में है ऑस्ट्रेलिया, यूके, यूएस। तो इस प्रकार के डिफेंस पैक्ट्स को बनाना मतलब चाइना की सोवरेनिटी को काउंटर करने वाली बात है, ऐसा मिस्टर किन गांग बोल रहे हैं। इससे पहले अगर आप देखो तो 6 मार्च को चाइनीज प्रेसिडेंट जी जिनपिंग ने भी क्या बोला था, Western countries led by the US have implemented all-round containment and suppression of China, which has brought unprecedented severe challenges to country's development. वैसे मैं आपको बता दूं, चाइना का पार्लियामेंट सेशन चल रहा है, 13 मार्च को ये पार्लियामेंट सेशन खत्म होगा। इस पार्लियामेंट सेशन में बहुत से कानून पास किए जाएंगे जिससे जो आपकी कम्युनिस्ट पार्टी की स्टेट मशीनरी है उसमें कुछ चेंजेस होंगे, उसमें जो इंपॉर्टेंट पोजीशंस है, इंपॉर्टेंट लीडर्स हैं, उनको बदला जाएगा। प्लस ओवरऑल पार्टी का कंट्रोल और गवर्नमेंट बॉडीज के ऊपर ओवरसाइट और जी जिनपिंग के हाथ में आ जाएगी। मतलब सेंट्रलाइजेशन का जो ट्रेंड चाइनीज पॉलिटिक्स में जी जिनपिंग ने शुरू किया है वो और आप कह लो स्ट्रांग कर रहे हो, ठीक ना। 7 मार्च को कुछ ड्राफ्ट मेजर्स अनाउंस हुए हैं। एक मेजर जो अनाउंस किया गया चाइना के अंदर जो कि काफी इंपॉर्टेंट है वो है नेशनल फाइनेंशियल रेगुलेटरी कमीशन। इसका काम क्या है? चाइना के 60 ट्रिलियन डॉलर के बैंकिंग एसेट्स को रेगुलेट करना, ठीक है। तो बेसिकली यहां पे अगर आप देखो तो पार्लियामेंट सेशन में जी जिनपिंग भी यूएस की बुराई कर रहे हैं, किन गांग भी यूएस की बुराई कर रहे हैं। फिर यहां पे किन गांग ने ताइवान का मैटर छेड़ दिया, बोला कि भाई बीजिंग ने रेड लाइन ड्रॉ की है ताइवान के ऊपर, वॉशिंगटन कभी भी इस रेड लाइन को क्रॉस ना करे। इंडिया के बारे में उन्होंने कोई खासा कमेंट नहीं किया है, बट चूंकि यहाँ पे यूएस डिफेंस ग्रुप्स बना रहा है, ओवरऑल इंडो पैसिफिक में ग्रुपिंग की स्ट्रेटजी को अपना रहा है, तो क्वाड में इंडिया भी आता है, तो एक तरीके से इनडायरेक्टली आप कह लो इंडिया के ऊपर कमेंट है, डायरेक्टली तो अभी के लिए उन्होंने कोई कमेंट नहीं किया, ठीक है। फिर ये बोल रहे हैं कि चाइना कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं चाहता है, लेकिन इस हद तक कंपटीशन करोगे चाइना के साथ कि चाइनीज इंटरेस्ट के अगेंस्ट बात, बात जाने लगे तो, तो फिर सीधी सी बात है कि कॉन्फ्लिक्ट होगा ही होगा। तो वही जो शुरुआत में जो स्टेटमेंट है यहाँ पे दोबारा लिखा हुआ है। फिर क्या इंस्टेंसेस कोट कर रहे हैं किन गांग साहब, तो रिसेंटली चाइनीज बैलून जो कि यूएस के ऊपर से उड़ रहा था, यूएस ने बोला कि भाई ये स्पाई बैलून है, और यूएस के अंदर काफी बवाल भी मच गया था। चाइना ने बोला नहीं नहीं भाई ये तो वेदर बैलून है, गलती से उस तरफ भटक गया। तो गलती से ऐसे बैलून कभी नहीं भटकते हैं, ये चाइना की सोचे तहत किया, सोचे समझे तहत किया गया था।
जैसे ओशन के ऊपर पहुंचा यूएस ने उस बैलून को उड़ा दिया, तो इस बात को क्रिटिसाइज कर रहा है चाइना। फिर चाइना बोल रहा है कि यूएस नियो मैकार्थिज्म कर रहा है। नियो मैकार्थिज्म क्या है? तो it is a practice of making accusation of subversion and treason. मतलब यूएस यहां पे एक्विजिशंस लगा रहा है चाइना के ऊपर सबवर्जन का, ट्रीजन का, जब एक्चुअली में यूएस ही ये सब काम कर रहा है। तो यूएस चाइना को बोलता है कि आप अनार्किज्म कर रहे हो, कम्युनिज्म कर रहे हो, सोशलिज्म कर रहे हो, और ये सब यूएस पब्लिक अटेंशन को ग्रैब करने के हिसाब से बोलता है, बट एक्चुअली में इन कंट्रोवर्शियल प्रैक्टिसेस को यूएस ही इंप्लीमेंट कर रहा है। तो बेसिकली जो मैकार्थिज्म नाम का फिनोमिना है ये पड़ा है यूएस सेनेटर जोसेफ मैकार्थी के नाम पे, क्योंकि 1940s में कुछ ऐसी चीजें की गई थी जो कि एक्विजिशंस लेबल करने वाली बात थी, तो उससे मैकार्थिज्म फिनोमिना का नाम पड़ गया। और ओवरऑल यूएस ऐसा कर रहा है, ऐसा बोलना है चाइना के फॉरेन मिनिस्टर किन गांग का, ठीक है। तो ये सब बातें। फिर ताइवान के रिस्पेक्ट में किन गांग ने बोला कि ये बहुत इंपॉर्टेंट रेड लाइन है, यूएस इसको कभी क्रॉस ना करे, हमारा राइट है कि हम चाइना, सॉरी, चाइना ताइवान के साथ पीसफुल रीयूनिफिकेशन करेगा, लेकिन अगर पीसफुल रीयूनिफिकेशन नहीं हो पाया तो हम वायलेंट मेजर्स भी ले सकते हैं और किसी और को इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। फिर ओवरऑल यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज पूरी दुनिया को ये ज्ञान बांटते नजर आते हैं कि यूक्रेन की टेरिटोरियल सोवरेनिटी को प्रोटेक्ट करो। तो चाइनीज लोग कैसे यूक्रेन की टेरिटोरियल सोवरेनिटी को मान सकते हैं जब तक आप, मतलब यूएसए, ताइवान की टेरिटोरियल सोवरेनिटी को नहीं एक्सेप्ट करते हो। उसके बाद मैं आपको एक और बात बता दूं, यूएस चाइना को बोलता है कि रशिया को वेपन्स मत प्रोवाइड करो, तो यहां पे किन गांग बोल रहे हैं कि हम रशिया को वेपन्स क्यों ना प्रोवाइड करें जब यूएस ताइवान को वेपन्स प्रोवाइड कर रहा है। तो बहुत ओपनली यूएस के स्टांस को पुश बैक कर रहा है चाइना, अपने आप में बहुत बड़ी बात है। इतनी ब्रेजननेस के साथ, इतनी हिम्मत के साथ वेस्टर्न ग्रुप को काउंटर करने की कैपेबिलिटी आज की डेट में किसी भी कंट्री की नहीं है, इंक्लूडिंग इंडिया। चलिए अगली news, GS paper two, government policies and issues arising out of their implementation, the concerns with linking Aadhaar with voter IDs. देखिए 60% इंडिया के जो इलेक्टर्स हैं, जो वोट डालते हैं, उनके आधार नंबर उनके वोटर आईडी कार्ड के साथ लिंक हो चुके हैं। वोटर रोल्स पे जो भी उनका वोटर आईडी कार्ड नंबर, उसके साथ उनका आधार लिंक्ड है। अब इस रिस्पेक्ट में देखो तो जो भी वोटर एक्टिविस्ट है उनका यह बोलना है कि डिसइनफ्रेंचाइजमेंट, कोवर्शन और प्राइवेसी का वायलेशन ये सब होगा। मतलब आधार नंबर को अगर आप वोटर आईडी कार्ड से जोड़ोगे, वोटर रोल्स पे कहीं ना कहीं आधार का मेंशन होगा। मतलब किसी पर्टिकुलर इंडिविजुअल का, वोटर का वोटर आईडी कार्ड उसके आधार डिटेल्स के साथ जुड़ा हुआ है, तो लॉन्गर टर्म में डेमोक्रेसी के लिए अच्छा नहीं है। अब किस हिसाब से ये बोला जा रहा है, देखा जाए तो कुछ राज्य है इंडिया के अंदर, जैसे त्रिपुरा हो गया, त्रिपुरा में 90% लोगों के वोटर आईडी कार्ड उनके आधार नंबर के साथ जुड़े हुए हैं। वहीं पे गुजरात दिल्ली की बात करो तो केवल 30% इलेक्टोरेट के जुड़े हुए हैं।
अब ये जो वोटर आईडी कार्ड के साथ आधार के नंबर की लिंकिंग की जाती है, ये कैसे की जाती है? तो देखिए, एक फॉर्म सिक्स बी आता है यहाँ पे। ये form six B election officials overall घर घर जाके बांटते हैं और जब आप इस फॉर्म सिक्स बी को भरते हो उसके बाद आप कह लो कि कहीं ना कहीं आपका वोटर आईडी कार्ड पर आधार का मेंशन आ जाएगा। ओवरऑल इस फॉर्म सिक्स बी को बनाया कब गया था? तो इलेक्शन लॉ अमेंडमेंट एक्ट जो कि 2021 में पास किया गया था, इसमें यह बोला गया था कि ठीक है भाई, वोटर आईडी कार्ड को अब आधार के साथ लिंक कर सकते हो। अब सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ बोला है कि यह मैंडेटरी नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का यह बोलना है, ये जो इलेक्शन लॉ अमेंडमेंट एक्ट का 2021 जो आया था, इससे पहले सुप्रीम कोर्ट का यह बोलना था कि भाई आधार वेलफेयर स्कीम्स के लिए और पैन लिंकिंग के लिए ही मैंडेटरी होगा, बाकी चीजों के लिए आप आधार को मैंडेटरी नहीं करोगे। लेकिन उसके बाद अगर आप देखो तो ये अमेंडमेंट एक्ट आया, इलेक्शन लॉज अमेंडमेंट एक्ट 2021, और इसके बाद आधार को भी जोड़ने से बोला गया किसके साथ? वोटर आईडी कार्ड के साथ। लेकिन यह भी मैंडेटरी नहीं था। Election commission of India reiterate कर चुका है कि कहीं पे भी इलेक्शन लॉज अमेंडमेंट एक्ट 2021 में यह नहीं लिखा है कि वोटर आईडी कार्ड की आधार के साथ लिंकिंग मैंडेटरी है। तो अब अगर फॉर्म सिक्स बी के अंदर आधार मैंडेटरी नहीं है तो मतलब क्या है फॉर्म सिक्स बी का? तो देखिए, अगर आधार मैंडेटरी नहीं है तो आप बाकी आइडेंटिटी कार्ड्स देख के ओवरऑल फॉर्म भी भर सकते हो, जो भी प्रोविजंस हैं इलेक्शन लॉ अमेंडमेंट एक्ट 2021 के, इनको मान सकते हो। अब कुछ पॉइंट्स हैं। एक तो आधार लिंकिंग यहां पे डी डुप्लीकेशन के लिए की जा रही है। डी डुप्लीकेशन मतलब ओवरऑल एक ऐसा इंडिविजुअल जिसने अलग अलग मल्टीपल कॉन्स्टिट्यूएंसी से अपने आप को वोटर रजिस्टर कर रखा है, तो आधार के आधार पर ये चेक कर लिया जाएगा कि हाँ भाई इसने अलग अलग जगह पर रजिस्टर कर रखा है क्या, तो किसी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में उसको रखा जाएगा, बाकी जगहों से डी रजिस्टर कर दिया जाएगा। एक तो ये बेनिफिट है। बट प्रॉब्लम ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने साफ साफ ये बोला है कि अभी के लिए इन्होंने आधार नंबर के बेसिस पे डी डुप्लीकेशन शुरू नहीं किया है। तो इस कंटेक्स्ट में ओवरऑल ये आधार वोटर आईडी लिंकिंग का फायदा क्या होगा? तो देखिए, फायदे थोड़े गलत सेंस में नजर आ रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से जो डाटा है वो पॉलिटिकल पार्टीज के पास पहुंच जाता है और पॉलिटिकल पार्टी इस डाटा का इस्तेमाल गलत चीजों के लिए कर सकती है। पॉलिटिकल पार्टीज को अपने पॉलिटिकल सर्कल में पता होता है कि कौन सी कम्युनिटी, कास्ट के लोग उनको वोट करेंगे नहीं करेंगे। तो इस कंटेक्स्ट में पॉलिटिकल पार्टी इस डाटा का इस्तेमाल कर सकती है गलत तरीके से इलेक्शन कमीशन को इन्फ्लुएंस करने के लिए, ताकि वो वोटर्स जो उनको वोट ना देंगे उनको गलत तरीके से डी रजिस्टर कर दिया जाए या वोटर रोल से हटा दिया जाए। देखा जाए तो अलग अलग राज्यों में जब भी इलेक्शन हुए तो मिजोरम के जो ज्वाइंट चीफ इलेक्शन ऑफिसर थे डेविड एल पचाऊ, इन्होंने बोला कि भाई ये जो लिंकिंग है वोटर आईडी कार्ड के आधार के साथ ये वॉलंटरी है। यही बात लाइकन कोयो जी ने बोला जो कि अरुणाचल प्रदेश के ज्वाइंट चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर थे, और यही बात कर्नाटका के chief electoral officer Manoj Kumar Meena साहब ने बोला। तो जब इतने चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर बार बार ये बोल रहे हैं कि आधार की लिंकिंग वोटर आईडी कार्ड के साथ मैंडेटरी नहीं है, तो क्यों बहुत सारी जगहों पे वोटर्स से यह बोला जा रहा है कि आप मैंडेटरी आधार दो? क्योंकि कई जगहों पे यह भी हुआ है कि इलेक्शन ऑफिसर्स घर पे गए, वहां पे वोटर्स ने बोला कि वो अपना आधार नंबर नहीं रजिस्टर करना चाहते यहाँ पे, या फिर उन्होंने बहाना मार दिया कि हमने आधार नंबर अभी लिया ही नहीं है, तो इलेक्शन ऑफिसर्स ने बोला कि आधार नंबर नहीं लिया है तो फिर आप फॉर्म सिक्स भी नहीं भर पाओगे, और अगर आप फॉर्म सिक्स भी नहीं भरोगे तो आपका नाम वोटर रोल से हटा दिया जाएगा। तो कुल मिला के बात यह निकल के आ रही है कि कहीं ना कहीं ये जो 2021 का इलेक्शन लॉ अमेंडमेंट एक्ट है, इसके थ्रू आधार कार्ड और वोटर आईडी को जो लिंक करने की बात की गई है, इसका कुछ तो गलत प्रकार से इस्तेमाल किया जा रहा है। और इसकी रिपोर्ट ओवरऑल तेलंगाना से भी निकल के आई थी। तेलंगाना में एक पायलट प्रोग्राम चलाया गया NERPAP नाम से, national electoral roll and purification programme, ठीक है। और इसके बेसिस पे 20 लाख वोटर्स का नाम इलेक्टोरल रोल्स ऑफ तेलंगाना से हटा दिया गया। अब जब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया साफ साफ ये बोल रहा है कि डी डुप्लीकेशन अभी के लिए शुरू नहीं हुआ है, तो किस बेसिस पे यहां पे वोटर रोल से ओवरऑल इलेक्टर्स का नाम हटाया गया? तो ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको यहां पे उठाया जा रहा है। तो कुल मिला के ये जो आधार की मैपिंग हो रही है वोटर आईडी के साथ, ये गलत तरीके से डाटा पहुंच रहा है पॉलिटिकल पार्टी के पास। पॉलिटिकल पार्टी माइक्रो टारगेट कर सकते हैं वोटर्स को अपने इन्फ्लुएंस के बेसिस पे, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के ओवरऑल डाटा बेसिस से वोटर के नाम हटा सकते हैं उन वोटर्स के जो कि उन पॉलिटिकल पार्टी को इलेक्शन नहीं, मतलब वोट नहीं डालेंगे। तो कुछ ऐसी न्यूज निकल के आ रही है। इस रिस्पेक्ट में अगर आप देखो तो सुप्रीम कोर्ट में भी पिटीशन फाइल हो चुकी है इलेक्शन लॉ अमेंडमेंट एक्ट 2021 के अगेंस्ट, जिसके रिस्पेक्ट में गवर्नमेंट को नोटिस भी इशू किया है सुप्रीम कोर्ट ने अक्टूबर 2022 में कि आप एक्सप्लेन करिए कि क्यों ये आधार कार्ड और वोटर आईडी का लिंकेज सही नहीं है। इस रिस्पेक्ट में अभी सरकार अपना रिस्पॉन्स सबमिट करेगा। लेट्स सी सुप्रीम कोर्ट यहां पे क्या स्टैंड लेता है। हालांकि openly election commission of India का स्टैंड यही है कि आधार की वोटर आईडी के साथ लिंकिंग मैंडेटरी नहीं है और अभी तक कोई डी डुप्लीकेशन एक्सरसाइज शुरू नहीं हुई है। Next GS paper two India neighbourhood relations, India to send बीस हजार metric tons of wheat to Afghanistan via Chabahar. तो भैया देखिए, अगला consignment of wheat aid Afghanistan को, जो कि तालिबान रिजीम के अंदर है, चाबहार के थ्रू भेजा जाएगा, ये डिसाइड किया है इंडिया ने। और इसकी अनाउंसमेंट हुई first meeting of the India Central Asia joint working group, जिसकी मीटिंग हुई दिल्ली में। और यहां पे बहुत सी कंट्रीज के रिप्रेजेंटेटिव थे, इंडिया के साथ साथ Kyrgyz Republic, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Tajikistan, सबके रिप्रेजेंटेटिव्स आए थे और वहां पे इंडिया ने अनाउंसमेंट किया। पहले जो पचास हजार मैट्रिक टन्स को भेजने का अनाउंसमेंट था, उसमें से चालीस हजार metric tons India already Pakistan के लैंड रूट के माध्यम से भेज चुका है। लेकिन चूंकि अभी पाकिस्तान में फ्लड्स आए हैं और ओवरऑल पाकिस्तान ने जितना टाइम दिया था वीट शिपमेंट्स भेजने का, वो यहां पे एक्सपायर हो चुका है। और पहले जब वीट शिपमेंट भेजने की परमिशन थी वो इमरान खान सरकार ने दी है, आज की डेट में पाकिस्तान के अंदर सरकार भी बदल चुकी है। तो अब अफगानिस्तान में शिपमेंट्स पाकिस्तान के लैंड रूट से भेजना ऑलमोस्ट इंपॉसिबल हो गया है। तो भारत सरकार ने डिसाइड किया कि चलो यार चाबहार पोर्ट के थ्रू भेज देते।
तो इस कंटेक्स्ट में ये फूड ग्रेन्स यूनाइटेड नेशंस के वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के पास जाएंगे और वहां से वो अफगानिस्तान के लोगों तक जाएंगे। ऐसा इंडिया ने ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप में अनाउंस किया। ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप की मीटिंग पिछली बार हुई थी इंडिया सेंट्रल एशिया समिट जनवरी 2022 में, उसके बाद अब यहां पे हो रही है। अब इस ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप में कुछ और पॉइंट्स पे बातचीत हुई, जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया ने बोला है कि customised capacity building courses launch किए जाएंगे यूएनओडीसी के लिए, United Nations Office on Drugs and Crime के लिए। आपको पता होना चाहिए अफगानिस्तान में ओपियम, अफीम की खेती बड़े स्केल पे होती है, ड्रग्स का कारोबार होता है अफगानिस्तान के अंदर। तालिबान के जाने के बाद तो और तेजी से होने लगा है, क्योंकि तालिबान के ऊपर इंटरनेशनल सैंक्शंस लगे हुए हैं, तो तालिबान की सरकार पैसा कैसे कमाएगी, तो अफीम की खेती करो। तो ओवरऑल जो भी official, stakeholders counter drug trafficking में इन्वॉल्व हैं, रिहेबिलिटेशन एफर्ट्स में इन्वॉल्व है अफगानिस्तान ड्रग यूजर्स के, उनको ट्रेनिंग देगा कस्टमाइज्ड कैपेसिटी बिल्डिंग की इंडिया। अब ये ट्रेनिंग इंडिया की जो एम्बेसी काम कर रही है काबुल के अंदर, वो लोगों को अफगानिस्तान के अंदर देगी, या फिर अफगानिस्तान के लोगों को, ऑफिशियल्स को वीजा दिया जाएगा, वो इंडिया के अंदर आएंगे और यहां पे आके ट्रेनिंग लेंगे, इसके बारे में क्लियरिटी नहीं है। वैसे देखा जाए तो अगस्त 2021 के बाद नए वीजास अफगानीज को इशू नहीं किए गए। जो लिमिटेड सिख और हिंदू अफगानी थे जो भाग के वापस इंडिया में आ रहे थे उनको ही वीजा इशू किए गए थे, बाकियों को वीजा नहीं इशू किए गए। अगस्त 2021 से पहले जो वीजा इशू थे वो वैसे भी कैंसिल यहां पे हो चुके हैं। अगर यूएनओडीसी की रिपोर्ट को माना जाए तो ओपियम प्रोडक्शन पिछले साल में 33% बढ़ा है अफगानिस्तान के अंदर तालिबान के कंट्रोल आने के बाद। 80% दुनिया का ओपियम और हीरोइन अफगानिस्तान से स्मगल होता है। अफगानिस्तान, अफगानिस्तान की 10% जनता, 3 मिलियन, लगभग 30 लाख लोग, टोटल जनता 3 करोड़ से ज्यादा है, ये ओपियम का यूज करते हैं, ओपियम से एडिक्टेड है और इसी ओपियम की कमाई के पैसे से टेररिज्म को प्रोलिफरेट किया जाता है, ये भी यहां पे बोला जा रहा है। फिर ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप ने यहां पे यह भी बोला है कि importance of formation of a truly inclusive and representative political structure that respects the rights of all Afghans and ensures equal rights for women, girls and members of minority group. तो बेसिकली अफगानिस्तान के अंदर तालिबान की सरकार के नीचे एक इंक्लूसिव और रिप्रेजेंटेटिव पॉलिटिकल स्ट्रक्चर आने की जरूरत है, जहां पे वुमेन को, गर्ल को बराबर के अधिकार मिले, माइनॉरिटी ग्रुप्स को बराबर के अधिकार मिले और अफगानिस्तान की जमीन को टेररिज्म के लिए इस्तेमाल ना किया जाए। तो बहुत सी बातें यहां पे डिस्कस हुई, अब कितनी फॉलो हो पाएंगे इस बात को लेके डाउट है। इनफैक्ट मैं आपको अगर बता दूं तो शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की मीटिंग को भी इंडिया होस्ट कर रहा है इस साल। बहुत से सेंट्रल एशियन ऑफिशियल्स आएंगे एक्सक्लूडिंग तुर्कमेनिस्तान इंडिया के अंदर बातचीत करने के लिए। तो अपने आप में इंडिया के लिए एक बहुत बड़ी बात है कि एक ही साल में जी ट्वेंटी की लीडरशिप भी है इंडिया के पास और एससीओ की लीडरशिप भी कहीं ना कहीं इंडिया के पास है, एससीओ की मीटिंग भी इंडिया होस्ट कर रहा है। नेक्स्ट आ जाते हैं GS paper two international relations. China has sent assurances backing IMF programme, Ranil tells parliament.
फिर श्रीलंका ने यह अनाउंस किया, श्रीलंका के प्रेसिडेंट रानिल विक्रमसिंघे साहब ने पार्लियामेंट को बताया कि चाइना के तरफ से जो फाइनेंशियल रीएश्योरेंसेस आने जरूरी थे आईएमएफ का 2.9 बिलियन पैकेज पाने के लिए, वो आ चुके हैं। देखिए Paris Club India China already अपने एश्योरेंसेस दे चुका है। सिंपल सी बात है, आईएमएफ अगर अब और उधार देगा श्रीलंका को तो श्रीलंका को ऑलरेडी जो कंट्रीज उधार ले रही हैं उनसे एनओसी लेगा। तो एक प्रकार की एनओसी है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट है। तो इंडिया एनओसी दे चुका है, आपका जापान एनओसी दे चुका है, पेरिस क्लब एनओसी दे चुका है। चाइना सबसे बड़ा बायलेटरल जो क्रेडिटर है श्रीलंका का, उसकी एनओसी यहां पे बाकी थी। तो चाइना के एग्जिम बैंक ने भी यहां पे ओवरऑल एश्योरेंसेस दे दी हैं। तो अब रास्ता खुल गया है 2.9 बिलियन डॉलर का पैकेज आने का by the end of the month from IMF to Sri Lanka. तो आईएमएफ ने भी यहां पे अनाउंस किया कि हाँ भाई चाइना की तरफ से एश्योरेंसेस आ चुके हैं श्रीलंका के डेप्ट रीस्ट्रक्चरिंग प्रोसेस को लेके। कृष्णा श्रीनिवासन साहब जो कि डायरेक्टर हैं Asia and Pacific department of the IMF के, उन्होंने क्या स्टेटमेंट दिया? Sri Lanka has now received financial assurances from all major bilateral creditors. This paves the way for consideration by the IMF board On March 20, the approval of the staff level agreement reached on 1 September 2022 for financing under an extended fund facility. तो EFF के अंदर ओवरऑल आईएमएफ के बोर्ड ने जो एग्रीमेंट किया था 1 सितंबर 2022 को, वो एग्रीमेंट सब्जेक्ट इस बात पे था कि श्रीलंका के सारे बड़े बायलेटरल क्रेडिटर्स ओवरऑल अपने एश्योरेंसेस दे दें और आईएमएफ की टर्म्स एंड कंडीशंस को मान ले। वो टर्म्स एंड कंडीशंस को मानने में सबसे ज्यादा देर लगाई चाइना ने, लेकिन चूंकि चाइना ने अपना एश्योरेंस दे लिया है तो जल्दी ही आईएमएफ की तरफ से जो 2.9 बिलियन डॉलर का असिस्टेंस जाना था श्रीलंका के लिए वो जाएगा। ठीक है, ओवरऑल अगर आप देखो तो श्रीलंका के अंदर जो लोकल बॉडी इलेक्शंस हैं उसके लिए फंड्स अवेलेबल नहीं थे, इसलिए इलेक्शन को पोस्टपोन किया गया। तो जो अपोजिशन है श्रीलंका का, वो सरकार के ऊपर प्रेशर डाल रहा है कि भाई इलेक्शन तो कंडक्ट करवाओ, आप डेमोक्रेसी को दबा रहे हो फंड के नाम पे। तो श्रीलंका की सुप्रीम कोर्ट ने भी सरकार से बोला कि भैया इलेक्शन अनाउंस करो। फाइनली यहाँ पे 25 अप्रैल इलेक्शन की डेट रखी गई है, तब तक शायद आईएमएफ की तरफ से पैसा भी आ जाएगा, तो ओवरऑल इलेक्शन यहाँ पे कंडक्ट कर पाएंगे। देखिए ये बात बिल्कुल सही है कि इस समय पे श्रीलंका के पास पैसे नहीं है, तो इलेक्शन में खर्चा करना क्या सही है? This is a very ethical and moral question. But problem यह है दोस्तों कि डेमोक्रेसी का वेरी बेस इलेक्शन है। इलेक्शन इज, आप कह लो, एक नॉन निगोशिएबल एक्सपेंस, उसको करना ही करना है आपको। चूंकि एक इलेक्टेड सरकार का एक लिमिटेड टाइम फ्रेम है, उसके बाद दूसरी सरकार आनी ही आनी चाहिए, नहीं तो पहली सरकार इलेक्शन के पैसों के नाम पे ही अपना राज आगे बढ़ाती रहेगी और लोग अपनी वोटिंग एक्सरसाइज एक्सरसाइज नहीं कर पाएंगे, अपने मन के हिसाब से लीडर नहीं चुन पाएंगे, जो कि गलत होगा। तो डेमोक्रेसी के अंदर इलेक्शन कंडक्ट करने जरूरी है। तो चलिए अब फाइनली 25 अप्रैल को लोकल बॉडी इलेक्शंस भी हो जाएंगे श्रीलंका के अंदर। Let's see result क्या आता है।
पेरिस की बात, क्लब की बात करो तो वेस्टर्न क्रेडिटेड कंट्रीज हैं ये। 1956 की मीटिंग में अर्जेंटीना ने पेरिस के अंदर overall in group of countries से मुलाकात की थी, उसके बाद इनको पेरिस क्लब कहा जाने लगा। ये काम क्या करती हैं, तो ये ऑफिशियल क्रेडिटर्स हैं और दुनिया की डेप्टर कंट्रीज जिनके ऊपर बहुत सारा उधार है, उनकी पेमेंट डिफिकल्टीज को सॉल्व करने के लिए सस्टेनेबल सॉल्यूशंस ढूंढती हैं पेरिस क्लब। हालांकि ये दान धर्म में पैसा नहीं बांटती हैं, इंटरेस्ट भी लेती हैं अपने दिए हुए पैसे पे। कौन कौन है इनके members? Australia, Austria, Belgium, Canada, Denmark, Finland, France, Germany, Ireland, Israel, Japan, Netherlands, Norway, Russia, South Korea, Spain, Sweden, Switzerland, United Kingdom और यूनाइटेड स्टेट्स। चलिए भाई एडिटोरियल पे आ जाते हैं। क्या एडिटोरियल के रिस्पेक्ट पे बात करते हैं, क्या क्या है आज एडिटोरियल्स? तो भाई active non alignment for Ukraine peace, क्या बताया जा रहा है यहाँ पे? देखिए म्यूनिक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस हुआ, ओके। म्यूनिक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस में जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं, जो जी सेवन कंट्रीज हैं, यूरोपियन कंट्रीज हैं, यूएस हैं, जो ज्यादातर नाटो की मेंबर्स हैं, वो ये देख रही हैं कि जो ग्लोबल साउथ है वो जी सेवन के साथ सिंक्रोनाइज नहीं हो पा रहा यूक्रेन वॉर को लेकर, ठीक है। जैसे कि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, जैसे यूएस हो गया, फ्रांस हो गई, जर्मनी हो गई, ये बोल रही हैं कि भाई जो ग्लोबल साउथ डेवलपिंग कंट्रीज हैं यार, ये रशिया के ऊपर सैंक्शंस क्यों नहीं लगा रही हैं? हम ओवरऑल दुनिया में रूल बेस्ड ऑर्डर के लिए लड़ रहे हैं, तो आप भी तो लड़ो। तो मतलब वेस्टर्न कंट्रीज यहाँ पे डेवलपिंग कंट्रीज के ऊपर एक मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी फेंक रही हैं कि जब हम रूल बेस्ड ऑर्डर लाने के लिए लड़ रहे हैं तो तुम हमारा साथ क्यों नहीं दे रहे हो। लेकिन मैं आपको सिंपल बात यह बता दूं कि जो डेवलपिंग वर्ल्ड है, specially Africa, Asia, Middle East, West Asia, इसने बहुत सी जंगें देखी हैं। यूरोप में तो पहली जंग हुई है ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, लेकिन एशिया अफ्रीका में बहुत सी जंग हो चुकी है, बहुत से प्रॉक्सी वॉर्स हो चुके हैं और इन कंट्रीज को यह पता चल चुका है कि डेवलप्ड कंट्रीज ने वॉर में इंटरेस्ट तब दिखाया जब वॉर उनके गेटवे पे पहुंच गया। तो जब यूरोप के अंदर जंग हुई, वो बात है ना जयशंकर साहब वाला जो डायलॉग है कि यूरोप को इस माइंडसेट से निकलना पड़ेगा कि दुनिया की प्रॉब्लम यूरोप की प्रॉब्लम नहीं है, बट यूरोप की प्रॉब्लम दुनिया की प्रॉब्लम है। तो जब यूरोप के अंदर वॉर पहुंचा तब ये डेवलप्ड कंट्रीज खड़ी हो गई कि अरे भैया ये क्या हो गया, यूक्रेन को सपोर्ट करो, ओवरऑल रशिया यहां पे तानाशाही दिखा रहा है वगैरह वगैरह। फिर रिसेंटली यूक्रेन के प्रेसिडेंट ने अफ्रीकन लीडर्स को एक कॉल दी कि आइए मुझसे मिलिए, एक ऑनलाइन टेलीकॉन्फ्रेंस हुई। तो एक्सपेक्टेड ये था कि 55 अफ्रीकन कंट्रीज के रिप्रेजेंटेटिव आएंगे, लेकिन केवल 4 आए। तो कुल मिला के यूक्रेन, यूएस, ये डेवलप्ड कंट्रीज जो रशिया यूक्रेन वॉर में रशिया के अगेंस्ट लोगों को मोबिलाइज करने की बात कर रहे हैं, ज्यादातर कंट्रीज हो नहीं रही है मोबिलाइज, जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, चाहे वो अफ्रीका की हो, चाहे वो एशिया की हो, चाहे लैटिन अमेरिका की हो। तो ऐसा क्यों हो रहा है? ये कंट्रीज ओवरऑल पूरी तरीके से रशिया के अगेंस्ट मोबिलाइज क्यों नहीं हो रही हैं? तो इसके लिए यहां पे कंसेप्ट इस्तेमाल किया जा रहा है active non alignment. Active non alignment का कंसेप्ट 2019 में आया। वैसे तो नॉन अलाइनमेंट का कंसेप्ट जवाहरलाल नेहरू और बाकी इंटरनेशनल लीडर्स ने प्रोमलगेट किया था, आज की डेट में एक्टिव नॉन अलाइनमेंट है। एक्टिव नॉन अलाइनमेंट मतलब हम किसी की तरफ पूरी तरीके से झुके भी नहीं हैं और हम सबके साथ एक मतलब एक ही समय पे you know engage भी कर रहे हैं। जैसे for example Latin American countries की बात करिए तो लैटिन अमेरिकन कंट्री ना वॉशिंगटन के प्रेशर में आ रही है और ना बीजिंग के प्रेशर में आ रही है, वो दोनों के साथ इंगेज कर रही है और दोनों के साथ ही अपने इंटरेस्ट को पूरा करने की कोशिश कर रही है। कैसे? तो देखिए, दिसंबर 2021 में China community of Latin American Caribbean states की मिनिस्टीरियल फॉरम की मीटिंग हुई मैक्सिको सिटी में। वहां पे ओवरऑल लैटिन अमेरिकन कंट्रीज के लीडर्स ने पार्टिसिपेट किया और उसके बाद वॉशिंगटन डीसी में जो डेमोक्रेसी समिट हुई वहां पे भी पार्टिसिपेट किया। अब यूएस और चाइना आइडियोलॉजिकली एक दूसरे के अगेंस्ट खड़े हुए हैं और बहुत से पॉइंट्स पे अगेंस्ट खड़े हुए हैं, चाहे वो ट्रेड हो, चाहे वो ओवरऑल आपका ताइवान का इशू हो, चाहे वो रशिया यूक्रेन वॉर हो, ये दोनों कंट्रीज चाइना यूएस एक दूसरे के अगेंस्ट है। और यूएस प्रेशर डाल रहा लैटिन अमेरिका पे, चाइना के अगेंस्ट हो जाओ, चाइना प्रेशर डाल रहा यूएस के अगेंस्ट हो जाओ, बट लैटिन अमेरिकन कंट्रीज किसी भी प्रेशर के अंदर नहीं आ रही हैं, वो अपने इंटरेस्ट के हिसाब से काम कर रही हैं। जैसे कि 5G डेवलपमेंट में चाइना टेलीकॉम कंपनी हुआई की एंट्री को लैटिन अमेरिकन कंट्रीज में घुसने से रोका यूएस ने, लेकिन लैटिन अमेरिकन कंट्रीज ने बोला कि हमें जरूरत है तो हम हुआई को वेलकम करते हैं। तो कुल मिला के ये जो 2022 का ईयर है, इसको फॉरेन पॉलिसी मैगजीन ने ईयर ऑफ नॉन अलाइनमेंट बोला है और इसको एक्चुअली में एक्टिव नॉन अलाइनमेंट कहा जा रहा है, क्योंकि दुनिया भर की कंट्रीज अपने डेवलपमेंट के इंटरेस्ट के हिसाब से यहां पे डिसीजन ले रही हैं। और ये सिर्फ लैटिन अमेरिकन कंट्रीज तक रिस्ट्रिक्टेड नहीं है, इंडिया भी इस पर्टिकुलर चीज को बहुत लंबे समय से फॉलो कर रहा है। इंडिया क्वाड का मेंबर है, इंडिया इस समय पे जी ट्वेंटी का मेंबर है, एससीओ की मीटिंग को भी होल्ड कर रहा है। तो आप देखिए, जी ट्वेंटी एक ऐसा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसने 2008-9 की फाइनेंशियल क्राइसिस के समय पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। आज की डेट में रशिया यूक्रेन वॉर के चलते जी ट्वेंटी के मैकेनिज्म को डिसफंक्शनल करने की कोशिश की जा रही है, बट इंडिया पूरा जोर लगा रहा है कि ये मैकेनिज्म डिसफंक्शनल ना हो जाए। At the same point of time इस बार एससीओ की भी मीटिंग को भी इंडिया होस्ट करेगा, तो इंडिया भी यहां पे एक्टिव नॉन अलाइनमेंट कर रहा है। एक ही समय पे जी ट्वेंटी वेस्टर्न कंट्रीज के साथ भी इंगेज कर रहा है, at the same point of time SCO की मीटिंग को भी होस्ट कर रहा है, चाइना के साथ भी रिश्ते बना रहा है, रशिया से भी अपने इंपोर्ट्स को एग्जीक्यूट कर रहा है, at the same point of time western countries के साथ भी अपने रिश्ते अच्छा किया हुआ है। और केवल इंडिया ऐसा नहीं कर रहा है, अफ्रीका के अंदर का जो सबसे इंडस्ट्रियलाइज्ड और डेवलप्ड इकोनॉमी है वो है साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका तो एक लेवल आगे चला गया, साउथ अफ्रीका ओवरऑल चाइना के साथ भी रिश्ते अच्छे रख रहा है, जी सेवन के साथ भी रिश्ते अच्छे रख रहा है। अभी रिसेंटली तो रशियन नेवी के साथ एक नेवल एक्सरसाइज भी कर ली साउथ अफ्रीका ने। तो अपने आप में ओवरऑल अगर आप देखो तो ये सारी कंट्रीज इंडिपेंडेंस सोवरेनिटी की तरफ जा रही हैं, ये किसी ग्रुप के तले दबने के चक्कर में नहीं है। ब्राजील की बात करो तो Brazil president Luiz Inacio Lula da Silva के अंदर है, ये भी एक पीसफुल सॉल्यूशन चाहते हैं रशियन यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट में, but they are not taking any sides. ये भी एक्टिव नॉन अलाइनमेंट को फॉलो कर रहे हैं। तो ग्लोबल साउथ जो डेवलपिंग कंट्रीज है वो ओवरऑल किसी की भी एजेंडा में फंसना नहीं चाहता है, किसी भी पर्टिकुलर ग्रुप के सैटेलाइट स्टेट की तरह काम नहीं करना चाहता है, ये अपनी इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी को ग्राउंड लेवल पे एग्जीक्यूट कर रहे हैं।
फिर next, chatbot gaffes that expose the chinks in the AI armour, यहां पे क्या बताया जा रहा है? तो भाई ओपन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का चैट जीपीटी, इसको काफी अटेंशन दिया गया है। अब क्या है कि देखिए चैटबॉट्स आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की कुछ ऐसे टूल्स जिनको आप बोलो कि भाई तुम ये काम करो और वो आपको काम करके देंगे। अब एक कंपनी है यूनाइटेड स्टेट्स की 538 पोलिंग कंपनी है, इसने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के चैट बॉट से बोला कि यार मुझे एक 800 पन्ने का आर्टिकल लिख के दो regarding public perception of artificial intelligence chatbot. तो 800 पन्ने का आर्टिकल लिख के दिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के चैटबॉट ने। और इस आर्टिकल में 2021 का एक सर्वे है प्यू रिसर्च सेंटर का, इसको कोट कर दिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने। और इस सर्वे का रिजल्ट ये बताया कि 71% अमेरिकन बिलीव करते हैं कि सोसाइटी के लिए रोबोट्स और कंप्यूटर्स इंपॉर्टेंट हैं, कैपेबल हैं, सोफिस्टिकेटेड हैं। केवल 27% अमेरिकन बिलीव करते हैं कि नहीं इंपॉर्टेंट है। जब प्यू रिसर्च टीम से पूछा गया कि आपने ऐसा कोई सर्वे निकाला है, उन्होंने मना कर दिया, ठीक है ना। ऑनलाइन ढूंढा गया, मना कर दिया। बाद में पता यह चला कि एक्चुअली में 2021 की जो प्यू सर्वे थी उसमें कंक्लूजन यह था कि 18% रिस्पोंडेंट सोच रहे थे कि हाँ भाई रोबोट वगैरह ठीक है, ओके। 37% सोच रहे थे कि यार नहीं ठीक है, कुछ गड़बड़ हो सकती है। 45% सोच रहे थे कि भाई ठीक भी है और नहीं भी ठीक है। तो कुल मिला के यहां पे ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के चैटबॉट इंफॉर्मेशन कुछ इस प्रकार से सामने प्रेजेंट कर रहे हैं जो एक तो गलत है, दूसरा इनके खुद के इंटरेस्ट को प्रमोट करती है। अब खास बात दोस्तों ये कि ये मशीन लर्निंग है, ये ह्यूमंस नहीं है, लेकिन ये मशीन्स इंफॉर्मेशन को तोड़ मरोड़ के इनएक्यूरेट, बाइस्ड और गलत तरीके से हमारे सामने रख रही है। तो कुल मिला के आंख बंद करके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के चैटबॉट द्वारा दी गई इंफॉर्मेशन को हम मान नहीं सकते। उसी रिस्पेक्ट में अगर आप देखो तो बिजनेस इनसाइडर की समांथा दिलोवा ने भी चैटबॉट से पूछा, उन्होंने बोला कि भाई जो मैंने जीप फैक्ट्री इन इलिनॉइस पे आर्टिकल लिखा है इसको तुम रीराइट करो, तो उसने रीराइट किया। अब ओवरऑल रीराइट किया, ठीक ठाक रीराइट किया, लेकिन उसमें कुछ गलत चीजें भी लिख दी, जैसे कि जीप मेकर स्टेलेंटिस के सीईओ कार्लोस टेवरेस के कुछ फेक कोट्स को वहां पे वहां पे पॉइंट आउट कर दिया, जबकि वो कोट्स एक्चुअली में एग्जिस्ट भी नहीं करते हैं। तो कुल मिला के आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के चैट बॉट को कुछ करने को बोल रहे हो, वो कुछ कर रहा है बट उसको पूरी तरीके से प्रॉपर तरीके से नहीं कर रहा है, उसमें कुछ ना कुछ गलतियां, और वो गलतियां अपने आप में बहुत बड़ी हैं। कई बार तो ये चैट बॉट्स रेसिस्ट और सेक्सिस्ट मैसेज को भी प्रमोट करते हैं। माइक्रोसॉफ्ट ने अपोलोजाइज भी किया था एक ट्विटर चैटबॉट के लिए जो कि रेसिस्ट और सेक्सिस्ट मैसेजेस देने लगा। मेटा का ब्लेंडर बॉट ये बताने लगा जर्नलिस्ट को कि उन्होंने अपना फेसबुक अकाउंट इसलिए डिलीट किया है क्योंकि कंपनी के कुछ प्राइवेसी स्कैंडल्स हैं। तो मतलब कुछ गलत प्रकार की इंफॉर्मेशन, कुछ गलत सलत इंफॉर्मेशन। देखिए मैं आपको एक बात बताता हूं, दुनिया भर की टेक्नोलॉजी कंपनीज चैटबॉट्स को डिप्लॉय करती हैं। क्यों? क्योंकि इन चैटबॉट्स के एल्गोरिदम के हिसाब से वायरल कंटेंट को प्रमोट किया जाता है अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पे। कहीं ना कहीं इस प्रकार के चैटबॉट्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के एल्गोरिदम को सारे प्लेटफॉर्म्स यूज करते हैं, यूट्यूब ले लो, ट्विटर ले लो, फेसबुक ले लो, इंस्टाग्राम ले लो, सब यूज करते हैं। क्योंकि इन प्लेटफॉर्म्स पे भी वायरल न्यूज को प्रमोट करना, ज्यादा से ज्यादा व्यूज खींचना, ये एक ऑब्जेक्टिव होता है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जब भी आपके सामने इंफॉर्मेशन रखेगा, उसको इस प्रकार से रखेगा कि आप उसके साथ इंगेज करो, और आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप ये ढूँढने बैठो कि यार ये सही बता रहा है या गलत बता रहा है। तो इस कंटेक्स्ट में अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस गलत इंफॉर्मेशन देने लगा, अनट्रुथफुल, बायस्ड और टॉक्सिक इंफॉर्मेशन देने लगा, जो कि वो दे ही रहा है, तो अपने आप में लॉन्ग टर्म में पूरा का पूरा इनिशिएटिव डिफीटिंग हो जाएगा। ये बातें यहाँ पे ओवरऑल बताई जा रही हैं, ठीक है भाई। फिर अगला आर्टिकल हम डिस्कस करते हैं, सागर दिशी शॉक फॉर तृणमूल कांग्रेस। तो वैसे तो वेस्ट बंगाल की पॉलिटिक्स में बाई इलेक्शंस पे उतना जोर नहीं जाता, और जो रूलिंग पार्टी जैसे कि तृणमूल कांग्रेस लंबे समय से राज कर रही है वेस्ट बंगाल में, तो जो भी बाई इलेक्शंस होते हैं तृणमूल कांग्रेस जीत जाती है, बट इस बार हार गई। कहां पे? सागर दिशी असेंबली सीट में। इनके एमएलए की मृत्यु हो गई थी सुब्रतो साहा दिसंबर 2022 में, तो बाई पोल कराना मैंडेटरी था। साहा ने 2021 में जब लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शन हुए थे पचास हजार के मार्जिन से इलेक्शन जीता था, लेकिन इस बार तृणमूल कांग्रेस हार गई। और तृणमूल कांग्रेस के कैंडिडेट को left front supported Congress candidate Beron Biswas ने हरा दिया बाईस हजार नौ सौ छियासी वोट्स के मार्जिन से। मिस्टर बिस्वास एक लोकल बीड़ी बैरन है, सैंतालीस पॉइंट चार परसेंट टोटल वोट्स मिले हैं इनको। उसके बाद तृणमूल कांग्रेस के नॉमिनी को मिले 34.9 परसेंट वोट्स, भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट को मिले 13.9 परसेंट वोट्स। वहीं पे 2021 में जब असेंबली पोल हुआ था तब तृणमूल कांग्रेस के कैंडिडेट को मिले थे 50.9 परसेंट वोट, बीजेपी कैंडिडेट को मिले थे 24 परसेंट वोट, कांग्रेस के कैंडिडेट को मिले थे 19.4 परसेंट वोट। तो अपने आप में इस पर्टिकुलर डिफीट को इस प्रकार से देखा जा रहा है कि तृणमूल कांग्रेस मुस्लिम्स के वोट को क्लेम करती है और ओन करती है, ये बात फॉर ग्रांटेड वो नहीं ले सकते। क्योंकि क्या है ना कि ये जो सागर दिशी है इसके अंदर मुर्शिदाबाद के इलेक्टोरेट आता है जो कि ज्यादातर मुस्लिम्स है, और वेस्ट बंगाल के मुस्लिम्स के लिए माना जाता है कि हाँ भाई चलो ये तृणमूल कांग्रेस को ही वोट देंगे, बट ये इलेक्शन रिजल्ट ये बताता है कि मुस्लिम वोट्स के ऊपर आंख बंद करके भरोसा नहीं कर सकती ओवरऑल कौन, ममता बनर्जी जी। उसकी बहुत सी वजह है। यहां पे ममता बनर्जी जी का बोलना है कि अपोजिशन कम्युनल कार्ड खेल रहा है, एक बाईपोल इलेक्शन पे ये नहीं प्रूव होता कि मुस्लिम्स हमको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। लेकिन तृणमूल कांग्रेस के अगेंस्ट रिसेंटली कुछ बातें बोली गई, जैसे कि दुर्गा पूजा पंडाल को पैसा दे रहे हैं, गंगा आरती करवा रहे हैं अपने यहाँ पे, फिर कुछ ऐसे स्टेप्स लिए हैं तृणमूल कांग्रेस ने जो कि एंटी मुस्लिम्स हैं, कुछ इस प्रकार की बात की गई है। जैसे कि एक स्टूडेंट लीडर थे अनीश खान, इनकी मृत्यु हो गई। इंडियन सेक्युलर फ्रंट के एमएलए नौशीद सिद्दीक, इनको यहां पर अरेस्ट किया गया, बयालीस दिन इनको जेल में बिताने पड़े। तो इन सब स्टेप्स के चलते तृणमूल कांग्रेस की जो इमेज है इन द मुस्लिम इलेक्टोरेट वो थोड़ी बिगड़ भी रही है, ऐसी भी बात यहां पे बोली जा रही है। तृणमूल कांग्रेस की सरकार बोल रही है कि एक बाईपोल के इलेक्शन पे आप ऐसा नहीं कह सकते, बट ऑथर यहां पे ये बोल रहा है कि मुस्लिम वोट्स को पूरी तरीके से बिना टेंशन के क्लेम करे तृणमूल कांग्रेस, ऐसा भी नहीं है।
ठीक है, ये सब बातें यहाँ पे बोली गई। फिर अगला आर्टिकल होम एंड अवे। भैया तमिलनाडु के अंदर माइग्रेंट वर्कर्स पे अटैक हो रहा है, ऐसे कुछ र्यूमर्स फैले, फेक न्यूज फैली, कुछ वीडियोस यहाँ पे वायरल हुई जिसमें ये पता चला कि तमिलनाडु के अंदर दो वर्कर ग्रुप्स आपस में लड़ रहे हैं और जो लोकल तमिल वर्कर ग्रुप है वो बिहार के वर्कर्स को भगा रहा है। अब इस बात को लेके फिर ये दिखाया जाने लगा कि तमिलनाडु से अंदर बहुत बड़ी तादाद में जो बिहार के माइग्रेंट वर्कर्स हैं वो छोड़ के भाग रहे हैं, रेलवे स्टेशन पे खड़े हैं। अब कुछ वर्कर्स तो इसलिए जा रहे थे क्योंकि होली की छुट्टी थी तो उनको वैसे भी घर जाना था, लेकिन ये कंट्रोवर्सी एक लिमिट से ज्यादा ना बढ़ जाए और तमिलनाडु की इमेज ना खराब हो, इसलिए तुरंत तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन साहब ने बिहार के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार से बात की और बोला कि ज्यादातर ये रूमर्स हैं और हम ऐसा कुछ भी नहीं होने देंगे अपने यहां जो कि वर्कर राइट्स को वायलेट करें। तो इसी रिस्पेक्ट में अगर आप देखो तो दोनों राज्यों की पुलिस यहां पे एक्टिव हो चुकी है, तमिलनाडु की पुलिस भी एक्टिव हो चुकी है, बिहार की पुलिस भी एक्टिव हो चुकी है। जो इस प्रकार की फेक न्यूज और रूमर्स को फैला रहा है उसको यहां पे अरेस्ट किया जा रहा है। तमिलनाडु के अंदर इन माइग्रेंट वर्कर्स की बड़ी इंपॉर्टेंस है। क्रेडाई तमिलनाडु के हिसाब से जो बड़े प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं तमिलनाडु के अंदर उसमें 85% जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं वो बाहर के हैं। मीडियम स्केल प्रोजेक्ट्स में सत्तीस परसेंट, सत्तर परसेंट माइग्रेंट वर्कर्स बाहर के हैं। तमिलनाडु की डिपार्टमेंट सर्वे जो हुई थी 2015 में, उसमें बताया गया था राज्य में 11.5 लाख माइग्रेंट वर्कर्स हैं और ये migrant workers real estate sector में, कंस्ट्रक्शन सेक्टर में कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ये आप सबको पता है। कई बार ये डिमांड की गई है कि भाई जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं उनके लिए भी राज्य की सरकार को कुछ करना चाहिए। राज्य की सरकार जो भी वेलफेयर पॉलिसीज बनाती है वो सिर्फ राज्य के इलेक्टोरेट के लिए बनाती है, क्योंकि माइग्रेंट वर्कर्स वोट नहीं डालते हैं। इसलिए बहुत सारे अलग अलग आप कह लो पॉलिटिकल फैक्टर्स का ये बोलना है कि राज्य की सरकारों को जो अपनी वेलफेयर पॉलिसीज बनानी चाहिए उसमें माइग्रेंट वर्कर्स को भी कंसीडर करना चाहिए, बट ज्यादातर राज्य की सरकारें करती नहीं, जो कि एक्स्ट्रा पैसा खत्म होगा और वो वोट डालते नहीं है। केंद्र की सरकार ने कुछ स्कीमें बना दी हैं, one nation one ration card scheme, जो कि कहीं ना कहीं माइग्रेंट वर्कर्स के राइट्स को एड्रेस करती हैं। But at the same point of time जरूरी यहां पे यह है कि गवर्नमेंट को एक फ्रेश और कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी करनी चाहिए माइग्रेंट वर्कर्स के ऊपर। जरूरी है कि इन माइग्रेंट वर्कर्स को लोकल कम्युनिटी के साथ इंटीग्रेट किया जाए, उनको ये एहसास दिलाया जाए कि वो अपने घर पे ही हैं, उनको सिक्योरिटी का एहसास होना चाहिए। हालांकि तमिलनाडु में देखिए पूरी तरीके से पॉसिबल है नहीं, लैंग्वेज इश्यूज आ जाते हैं, कल्चर इश्यूज आ जाता है, but at the same point of time ये समझना जरूरी है किसी भी राज्य के लोगों के लिए जहां पे माइग्रेंट वर्कर्स आके काम कर रहे हैं कि भाई ये माइग्रेंट वर्कर्स आपकी लोकल इकोनॉमी को ही ऊपर बढ़ाने में अपना रोल प्ले कर रहे हैं और वो आपके लिए बहुत जरूरी है। फिर अगला आपका आखिरी आर्टिकल भैया स्ट्रे डॉग से खतरा। 2019 के लाइव स्टॉक सेंसस के हिसाब से इंडिया के अंदर डेढ़ करोड़ स्ट्रे डॉग्स हैं और इंडिया बन गया है वर्ल्ड की dog bite and rabies capital. Stray dog का मेनेस इंडिया के अंदर इतना बढ़ रहा है, रिसेंटली दो न्यूज निकल के आई। राजस्थान के हॉस्पिटल से एक इन्फेंट को स्ट्रे डॉग्स उठा के ले गए। तेलंगाना के अंदर एक चार साल के बच्चे के ऊपर अटैक किया स्ट्रे डॉग्स ने, उसको खा खा के मार दिया।
तो ये डॉग अटैक्स क्या दिखाते हैं? ये दिखाते हैं कि स्ट्रे डॉग्स की प्रॉब्लम को प्रॉपर तरीके से टैकल करना जरूरी है। इसको केंद्र की सरकार भी एक्नॉलेज करती है, राज्य की सरकार, जुडिशरी, म्यूनिसिपैलिटीज, एनजीओ सब एक्नॉलेज करते हैं। अब देखा जाए तो इंसान और कुत्तों का जो रिश्ता है बहुत यूनिक है। अपने आप में कुत्ते बहुत वफादार होते हैं, ठीक है ना, लेकिन at the same point of time जो डॉग्स का एवोल्यूशन है वो वोल्फ से हुआ है। उनकी कुछ टेरिटोरियल इंस्टिंक्ट है और वो हमेशा इंसानों के प्रति कंसिडरेट रहेंगे, उनके प्रति you know मतलब ऑब्लिगेटेड रहेंगे, कुछ वॉयलेंट एक्टिविटी नहीं करेंगे, ये नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या हो रहा है, एक चार साल के बच्चे को कुछ कुत्तों ने मिलकर मार दिया। अपने आप में this is a very serious issue. तो इस कंटेक्स्ट में कई बार ये आवाज उठी कि यार डॉग्स को यूथनाइज करना चाहिए, खासकर उन डॉग्स को जो किसी के पेट नहीं है। अगर देखो किसी ने पेट पाल रखा है अपने घर में तो उस पेट की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी उन ह्यूमन कस्टोडियंस के ऊपर आती है। लेकिन when it comes to those dogs which are not pets, तो उनको हैंडल करने के लिए क्या नियम कानून है? तो prevention of cruelty to animals act, animal birth control dog rules 2001, अभी recently animal birth control rules 2022 लाए गए। लेकिन इन रूल्स में कुछ खासा कर नहीं किया गया है। इन रूल्स में बस स्टेरिलाइजेशन और वैक्सीनेशन से रिलेटेड कुछ प्रोसीजरल चेंजेस किए गए हैं, ठीक है ना। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल यहां पे ऑथर बोल रहा है कि जो भी डॉग्स पेट्स नहीं है उन सबको यूथनाइज करना जरूरी है, ठीक है ना, बट सबको यूथनाइज और स्टेरिलाइज नहीं किया जाता। तो कई बार ऐसा होता है कि सड़क पे जो स्ट्रे डॉग्स घूम रहे हैं, they are not euthanise, they are not sterilise, तो वो आपको काट लेगा, आपको रेबीज हो सकता है, आपकी हेल्थ को प्रॉब्लम आ सकती है। कुछ और नियम कानून बना दिया गया कि जो रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन है उनके हेड्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि भाई अगर स्ट्रे डॉग्स को फीड करना है तो प्रॉपर पॉकेट में फीड करना है, वो कहीं पे भी घूम के खाना खा रहे हैं ऐसा नहीं हो सकता। तो रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन, जैसे कि मैं जिस बिल्डिंग में रहता हूं पवई मुंबई में, वहां पे भी जो रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन के हेड है उन्होंने प्रॉपर नियम कानून निकाले हैं कि भाई बिल्डिंग के बाहर एक पर्टिकुलर स्पॉट होगा जहां आप स्ट्रे डॉग को खाना खिला सकते हो। हर जगह आप खड़े होकर स्ट्रे डॉग को खाना नहीं खिला सकते हो। हर इंसान कुत्ते के साथ अपने आप को सेफ फील नहीं करता है। और ये बातें और ज्यादा ओपन में सामने आ रही, रीजन बीइंग डॉग बाइट्स के केसेस भी बहुत सारे सामने आ रहे हैं। इंडिया के अंदर हर सौ इंडियंस पे एक स्ट्रे डॉग है। तो हमें इंफ्रास्ट्रक्चर मैकेनिज्म बनाने की जरूरत है, प्रॉपर तरीके से मॉनिटरिंग करने की जरूरत है, डॉग नंबर्स को थोड़ा कंट्रोल करने की जरूरत है। कंट्रोल इन द सेंस कि जो पेट डॉग्स हैं, ठीक है भाई, उनको आप रख सकते हो अपने पास, पर जो पेट डॉग्स नहीं है उनको स्टेरिलाइज और उनको यूथेनाइज करना ही पड़ेगा। क्योंकि अगर इस प्रकार से अनचेक्ड, अनयूथेनाइज्ड और अनस्टेरिलाइज्ड डॉग्स घूमेंगे तो भैया रेबीज की प्रॉब्लम्स बढ़ेगी, क्योंकि डॉग बाइट्स होंगे उससे रेबीज बढ़ेगा और पब्लिक हेल्थ क्राइसिस प्रॉपर तरीके से रिजॉल्व नहीं हो पाएगी। ये सब बातें यहाँ पे बोली गई। तो right to safe public spaces ये भी इंपॉर्टेंट है ह्यूमंस के लिए, जो कि कहीं ना कहीं स्ट्रे डॉग्स की वजह से कॉम्प्रोमाइज हो रहा है। So thank you for watching friends, I hope आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे यूजफुल जानने को मिला हो। जितनी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी मैंने क्रक्स में आपको बता दी। कुछ लोगों को लगेगा थोड़ी सी तेज है वीडियो, पर तेज नहीं दोस्तों, बिना मतलब से बेकार की चीजों को मैं क्या एक्सटेंट्स आपको समझाता रहूं, काम भर की चीजें क्रक्स आपको जल्दी जल्दी बता देता हूं ताकि आपका टाइम भी सेव हो, यूजफुल इन्फॉर्मेशन भी आपको मिल जाए। अब चालीस मिनट का लेक्चर है, ठीक तरीके से समझने में आपको कम से कम डेढ़ घंटा तो जाएगा ही।
तो डेढ़ घंटे में अभी करंट अफेयर्स पूरी हो रही। बाकी अगर आपको लगता है कोई न्यूज़ छूट गई तो हम नीचे कमेंट बॉक्स में बता दो, ठीक है। Thank you for watching, have a great day friends, ध्यान रखिए।